अच्छे नियूसमासेर आज हम बनाने वाले हैं डॉल्फिन पेपर माशे तो जीसके लिए हमारे पास old newspaper है न्यूड़ नियूसम पेपर फोल साइज में होना ची फोल साइज इसलै लिया है क्योक्कि हां पर हम बड़ी डॉल्फिन बनाने वाले ही तो जो newspaper फुल साइज का होता है उसके उपर फेविकॉल अच्छे से लगा लेते हैं और लगा लेने के बाद scale की साइथा से mix कर लेते हैं पूरे newspaper पे अच्छे से फेविकॉल लगना चाहिए और उसको हम paste कर लेते हैं कहीं पे भी उसमें हवा नहीं रहना चाहिए इसलिए अच्छे से paste कर लेते हैं वैसे दूसरी साइड में भी फेविकॉल लगा लेंगी और उसे भी हम paste कर लेंगी paste इसलिए कर रहे हैं क्योंकि थोड़ा थीक होना चाहिए इसलिए otherwise single paper लेंगे तो फट जाता है तो यहाँ पर हम paper को थोड़ा मोटा कर ले रहें इसलिए हमने यहाँ पर फेविकॉल लगाया दो newspaper को चिपका दिया एक दूसरे में अच्छे से तो यहाँ पर old कोई भी newspaper लेते हैं उसके बाद उसको हम ford करके चेक कर लेते हैं अच्छे से यहाँ पर dolphin का हमारा मन चाया शेप में हम dolphin draw कर सकते इसलिए हम यहाँ पर आउट लाइन कर लेते हैं पहले उसकी आउट लाइन pencil से कर लेते हैं यहाँ पर उसका finz रहेगा नीचे उसकी tail रहेगी इस type से हम यहाँ पर draw कर लेते हैं उपर side से भी अब यह पूरा draw हो गया इसको हम scissor की side से cut कर लेते हैं अच्छे से तो हमने paper fold किया था इसलिए क्योंकि यहाँ पर हमें दो part उसके बनना चाहिए थे तो इस type से हम cut कर लेते हैं यह दो part ready हो जाते हैं यह ready हो जाने के बाद फेवी कॉल की साइता से हम उसको एक दूसरे पर चिपकाने वाले तो चिपकाते समय आदा ही चिपकाने वाले हैं आदा चिपकने के बाद हम उसके अंदर paper की छुटे छुटे पीस करके भरने वाले हैं चिपकाने के बाद थोड़ी देर सूपने देना है तब तक हम उसका fins वाला part ड्रॉआ कर लेते हैं तो जैसे यहाँ पर दो part हमने बनाएते हैं वैसी fins की भी दो part बनाते हैं पूरा अच्छे से cut कर लिया वैसी और एक बना लेते हैं तो यह दो part बना लिये हैं इस टाइप से हम रखके देख लेते कि हमें कहां प्यारेंच करना है इसे भी हम glue के साइता से paste कर लेते हैं और थोड़ी थोड़ी जगा उसमें open रहने देते हैं क्योंकि हाँ पर हम उसके अंदर paper के छोटे छोटे पीस कट करके डालने वाले हैं क्योंकि हाँ पर हम paper मार्षि बना रहे तो तो हम उसके अंदर छोटे छोटे पीस कट करके डालने तो ऐसे ओर 5-6 newspaper कट करना है है छोटे छोटे पीस में कट हो जाने के बाद यह जो उसका पेट है इसके पेट के अंदर हम यह धोटे छोटे पीस भर देते हैं पेपर की जो हमने paper के piece cut करके रखे वह अब हम इसके पेट के अंदर भरते चलते हैं धीरे धीरे बहुत जोरो से भी नहीं तो paper फट सकता है तो इस type से check भी करते चलते हैं और चिपकाते भी चलते हैं पुरा अच्छे से चिपका लेने का है थोड़ी देर सूपने देने का ये हो गया इसके बाद जो टेल का पार्ट है उसमें भी छोटे छोटे पेपर डाल देतेएं वेशी जैसा उपर किया वेशी हम उसके फिंस के पार्ट में भी भर थोड़ी सी जगा ऊपन रखी थी कि यहां पे हमें paper की piece cut कर सकते हैं але तो केची से भी cut कर सकते हैं चिपका लिया अच्छे से चिपकाने के बाद उसे सूपने देना है क्योंकि उसमें paper बाहरा सकता है और चेक भी करना है तो इसी टाइप से दूसरे वाले पार्ट में भी हम भर देते हैं दोनों में अच्छे से पेपर भरना है सेम साइज में बहुत मोटा भी नहीं और बहुत पतले भी नहीं होना चाहिए उस मात्रा में हम पेपर भर देते हैं और चिपका लेते अच्छे से तो ग्लू अच्छे से लग गया, अब इसके बाद हमने चेक करना है कि कहीं से फेविकॉल नहीं लगा होगा तो वो लगा लेने का है, सारी जगा चेक कर लिया, इसे भी अच्छे से चेक कर लेने का है, तो यहां स्टेपल का भी यूज कर सकते, स्टेपलर का भी, यह हमारे प लगा लेते हैं तो यहां पर हमारा मंचाय शेड में भी हम डॉल्फिन का कलर कर सकते हैं जैसा हम यहां पर हम blue कलर करें Otherwise यहां पर white और black को मिला के grey बना सकते हैं वैसे भी करना है या और भी कई colorful दोनों side से same color लगा लेते हैं पूरा अच्छे से कलर लगाना है कहीं पे भी छुटना नहीं चाहिए बाद में से हमें डेकोरेट करना है तो भी हम कर सकते कुछ अलग से एक्स्ट्रा डेकोरेशन की चीज़े एट करके लगाना है तो भी हम लगा सकते हैं तो यहाँ पर हम coloring अच्छे से लगा लेते हैं दोनों साइड सेम सेम यह सुख जाने के बाद हम यहाँ पर नीचे की साइड में white color लगाएंगे इसको भी blue color लगा लिया और उसके body के ऊपर भी अब जो नीचे की शेप है वहाँ पर हम white color कर रहे हैं यहाँ पर हम black color भी कर सकते हैं तो colors combination हमार जोइस के हम dolphin के अंदर कर सकते हैं इस टैप से पूरा colors और यह colors दोनों साइड लगाना है उसकी बाद black color की साइटा से हम brush की साइटा से border बना लेते हैं नहीं तो यहाँ पर हम बड़े marker का भी use कर सकते हैं black color fins को हो जाने के बाद अब हम जो dolphin है उसको border कर लेते इस टैप से हम दोनों साइट से black color की साइटा से border बना लेंगे पूरी border हो गया अब यहाँ पे हम favicol की साइटा से paste करते हैं तो हम पे favicol लगा लिया है थोड़ी देर सूकने देना है यहाँ पे इसी type से होना चाहिए तो यहाँ पे हम support के लिए जो color है उसको भी लगा के रखते हैं इसका mouth बना लेते हैं इस type से हम एक सुन्दर सा dolphin का shape तैयार कर सकते हैं और इसे decorate भी कर सकते हैं इसके उपर हमें कुछ लगाना है तो सारा चेक करना है नहीं पे छूट गया नहीं छूटा यह सारी चीश तो इस type से हम एक सुन्दर सा पेपर माशी फीज बना सकते हैं आपको कैसा लगा आप comment box में comment करके बता सकते हैं Thank you